क mesa है है कि है Hagiri को आप सभी को सोगत है अपने यूटूब चैनल पर तज़िसे कि आत यहां पर देख रहे है गार थे यहाँ पर एक amplifier है तो guys इस amplifier में आज के वीडियो में हम इसे aux connection करने वाले हैं तो guys aux connection के guys दो तरीके में इस वीडियो में बताने वाला हूं तो guys वीडियो पूरा देखे और वीडियो पसंद आए तो like कमेंशर जरू कीजे और channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो guys channel को subscribe जरू कीजे तो देखे guys तो यहाँ पर connection करने के लिए क्या क्या चीज़ों की जरूत पड़ेगी guys देखें तो जैसे कि guys यहाँ पर मेरे पास सबसे पहले यहाँ पर main है guys यहाँ पर wire तो यहाँ पर जो है mobile का जो earphone है उसका wire लिया हूं guys यहाँ तो जैसे कि यहाँ पर एक होता है guys फ्राइड इससे audio होते हैं तो यह दोनों shot करके हम तीन वायर बनाने वाले हैं तो इस तरीके से हमारे तीन वायर बन चुके यह cable हो चुका है हमारा ठीक है अभी guys हमें दो capacitor की जरूत होगी तो यहाँ पर filter capacitor लिया है guys हमने 4.7 use of 50 volt या 63 volt तो यहाँ पर 4.7 use of capacitor लिया है guys ठीक किस तरीके से करना है तो इसे मैं निकाल दूँगा तो देखें guys यहाँ पर जो वाल्यू में यहाँ पर जो है तीन नंबर की पीन होती है guys यहाँ ग्राउंड की होती है और यह जो है guys IC का जो application करने के लिए यहाँ पर यह वायर है guys ठीक है अभी guys यह जो है base filter जो filter होके आता है यहाँ पर आता है guys ठीक है तो इस पर हम करने वाले हैं guys connection तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर एक लगाएंगे capacitor और यह दूसरी साइट तो guys से किसी भी तरीके से लगा सकते guys यह सिर्फ आवाज नहीं फटने के लिए यह हमने लगा रहे है guys ठीक है तो देखें यहाँ पर connection हो चुके है यहाँ पर ठीक है अभी से ऑक्स कनेक्शन लगाएंगे तो यहाँ पर हम जो capacitor को है यहाँ पर left और right लगा देंगे अब लेट और राइट अभी गाइज यह जो है ग्राउंड ग्राउंड को हम वाल्यूम के तीन नंबर पर लगा देंगे तो इस तरीके से गाइज हमारा simple ऑक्स कनेक्शन हो चुका है यहाँ ठीक है अब इसमें यहाँ पर अठका देता हूं यहाँ पर इदर उदर ना गीरे इसलिए अगे तो गाइस अभी से आवाज किस तरीके से आती है बताता हूं तो यहाँ देखें मैं mobile ले लता हूं यहाँ पर connection कर देंगे तो देखें यहाँ पर पावर ओन कर देता हूं और अउन हो चुका है उससे पहले गाइस यहाँ पर जो मोडूल है मोडूल के जो connection निकाल देंगे कि यह बज़ेगा वहाँ पर ठीक है तो मैं पावर वायर निकाल दिया हूं यहाँ ठीक है अभी यहाँ पर पावर ओन कर दिया हूं तो देखें यहाँ पर मैं प्ले करता हूं गाना कर देखें कर देखें गैज एक दम नॉर्म लेगाई लगाने के लिए तो यह जो connection लगाते हैं गाइस एकदम नॉर्मलेगाई पर गईप्र गईप्रव्लम् जो है बेस ट्रेबल इसमें नहीं आता है यहाँ पर जो audio में जितना बेस ट्रेबल है उतने ही बज़ेगा गए ठीक है तो इस तरीके से यह एकदम simple तरीका है अभी गाइस दूसरा तरीका देखे किस तरीके से है तो इसे मैं निकाल देता हूँ इसे वापस से लगा देता हूँ आपे ठीक है जो दूसरा तरीका है मैं यहाँ पर बताता हूँ यहाँ पर देखे तो जैसे कि यहाँ पर हम बोर्ड में connection करने वाले हैं यहाँ पर तो यहाँ पर देखे यहाँ पर जो यहाँ पर जो वायर है गाईस module का audio in का ठीक है तो यह base travel filter में जा रहा है तो यही है यहाँ पर aux connection तो इसे भी लगाने का तरीका उसी तरीके से कर सकते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर मैं audio के वायर निकाल देता हूँ यहाँ पर तो इस तरीके से यह audio के तो इसका जो beach का वायर होता है ground का होता है और left और right आजू-बाजू के होते है इस तरीके से ठीक है तो गाइस मैं क्या करता हूँ यहाँ पर जो है left और right मैं लगा देता हूँ यहाँ पिन में left और right अभी ग्राउंड को मैं अलग से लगा दूँगा तो जैसे कि यहाँ पर ground है यहाँ पर तो यह जो ground है इस तरीके से फिरके आया हुआ है यहाँ पर तो मैं यहाँ पर लगा दूँगा और इसे में done कर लोंगा guys अभी guys यहाँ पर जो aux का जो ground है उसको हम जो wire निकाले थे वो wire लगा देंगे तो देखे इस तरीके से जो हमारा लेट राइट यह ग्राउंड ठीक है इस तरीके से हमारे ऑक्स कनेक्शन निकल चुके हैं यहाँ पर इसकी आवाज देखी गाइस की तरीके से है तो यहाँ पर मैं पावर ओन करता हूं तो देखे यहाँ पर देखें गाइस तरीके से चलने माला है यहाँ बैस आ रहा है तो यह पर दो तरीके से कर सकते हैं ड़िफायर में तो यह वीडियो कैसा लगा गाहिस कमेंट में ज़रू बताइए और गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक मिए विश्य जरू कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बैस चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए गाइस थैंक्यू गाइस